नमस्कार, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको गाजर की बहुत ही अलग सी और बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बना करके बताऊँगी, जो कि आप इसको बार बार बनाएँगे और इसको खाएँगे तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है आ, कोई भी बर्तन ले लें, उसमें एक कटोरी शक्कर और एक कटोरी जितना ही पानी डालें, दोनों की मात्रा बराबर होनी चाहिए और उसको थोड़ी देर उबलने दें। ये उबल रहा है जब तक हम क्या कर लेते हैं, गाजर ले लेते हैं। मैंने दो छोटी गाजर ली है और उनको बारीक सा पीस करके तैयार कर लें। अब साथ ही साथ जो, जो चाशनी है उसको भी इस तरह से चलाते रहें, जिससे कि जो चाशनी है वो चिपके नहीं, जले नहीं। और ये देख सकते हैं मैंने गाजर को बिल्कुल बारीक सा पीस लिया है। अगर आपको लग रहा है कि ये नहीं पिसा रहा है तो आप थोड़ा सा इसमें दूध डाल करके पीस पीस सकते हैं। तो मैंने गाजर को पीस लिया है और बस चाशनी को भी इस तरह से चलाते रहें। एक दो उबाल आने के बाद चाशनी को बंद कर दें। फिर कोई भी आप कढ़ाई ले लें और उसमें आप एक चम्मच घी डाल दें भर करके और इसमें डाल देंगे गाजर पिसा हुआ और अच्छे से इसको पाँच मिनट तक सेक। ध्यान रहे इसको धीमी गैस पर ही अच्छे से सेकना है, तेज़ गैस पर नहीं सेकना है। तो बस ये बिल्कुल बढ़िया सा सेक लिया है मैंने। अब इसमें क्या करना है, जिस कटोरी से शक्कर ली थी उसी कटोरी से एक कटोरी दूध डाल लेना है और अच्छे से इसको बढ़िया सा उबलने दें। और इसके बाद जब ये एक उबाल आ जाए दूध और दूध में, तब इसमें जो है उसी कटोरी से एक कटोरी रवा डाल दें और अच्छे से इसको मिक्स कर लें और अच्छे से इसको मिक्स कर लें और इसको धीमी आंच पर पकने। जब भी इस तरह से इसका डो बनने लगे तब जो गैस है उसको बंद कर दें। इस तरह से बढ़िया से इसका डो बनने लग जाना चाहिए। कढ़ाई जो है वो छोड़ छोड़ देती है। तो जब इस तरह से कढ़ाई छोड़ने लगी तब गैस बंद कर दें। फिर कटोरी ले लें और कटोरी में दो चम्मच नारियल का बूरा डाल दें, पिसा हुआ नारियल, और दो चम्मच बड़े बड़े चम्मच से आपको ये सब नाप लेना है और बड़े दो चम्मच से दो चम्मच आपको डाल देना है मिल्क पाउडर। और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके दूध और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। एकदम ज़्यादा दूध नहीं डालें क्योंकि इसका जो है इसको बिल्कुल बढ़िया सा टाइट डो बनाना है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा दूध डालें, इस तरह से लोई बन जाए ऐसा। तो आप इस तरह से लोई बन जाए इतना ही इसको टाइट रखें और इसमें बिल्कुल ज़्यादा दूध नहीं होना चाहिए। और और डो को अच्छे से इस तरह से मरोड़ लें। अगर जितना आप अच्छे से मरोड़ेंगे उतनी अच्छी जो मिठाई है वो बनेगी। तो उसको मरोड़ लें और उसके बाद इस तरह से दोनों के गोल गोल वाइट और ऑरेंज के गोल इसे लंबे लंबे से लोई बना लें। और बस इस तरह से इसको उंगलियों की मदद से बीच में से चपटा कर लें और उसके बाद इस तरह से वाइट वाला जो डो है उसको डाल दें और इस तरह से अच्छे से इसको पैक कर दें। बिल्कुल भी ये खुलना नहीं चाहिए, अच्छे से इसको पैक करें और हल्के से टाइट हाथों से इसकी इस तरह से लोई बनाएँ। और अपने हिसाब से आप कोई भी या गोल शेप दे सकते हैं, जैसा मैं दे रही हूँ उस हिसाब से दे सकते हैं, आप कोई भी इसमें शेप दे सकते हैं। और बस आप तेल गरम रख लें या घी, आप जिसमें भी इसको तलना चाहें आप उसमें इस, उसको तल सकते हैं। और तेज़ गरम होने के बाद, मतलब एकदम ज़्यादा तेज़ गरम नहीं होना चाहिए, हल्का नॉर्मल, मतलब जैसा हम पूड़ी वगैरह के लिए तलते हैं बस वैसा गर्म हो जाए और उसके बाद उसमें सारी जो मिठाइयाँ हैं उनको डाल दें और अच्छे से इसको डीप फ्राई होने दें। ध्यान रहे कि एकदम ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे इसको नहीं सेकना है और ना ही ज़्यादा धीमी फ्लेम पर सेकना है, तलना है। तो बस इसको इस तरह से बढ़िया सा तल लें और जब ये दो अच्छे से बिल्कुल पक जाएँगे, तला जाएँगे, तब इनको पाँच से दस मिनट के बाद जब ये ब्राउन हो जाए तब इनको बाहर निकाल लें। और फिर बस अब क्या करना है, बाहर निकालने के बाद चाशनी में सभी मिठाइयों को डाल दें और कम से कम दस मिनट के करीबन इनको इसमें रहने दें चाशनी में और बस बाहर निकाल लें। और बस ये जो
Gajar ki mithai है वो बन करके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो और अगर आप चैनल पर नए हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करें और साथ ही में बेल आइकन को भी दबाएँ।